सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। आज हम लोग जानने वाले हैं स्टार फिश के लाइफ साइकिल के बारे में। ठीक है, ऑडियो वीडियो क्लियर है कि नहीं अभी बोलिए जल्दी से, नहीं तो फिर गूगल मीट में पढ़ेंगे। ठीक है, ऑडियो वीडियो क्लियर है तो जल्दी से यस नो करिए, नहीं तो गूगल मीट में हम लोग जानने वाले हैं। ठीक है जी, जल्दी से बोलिए, ऑडियो वीडियो क्लियर है तो यस करिए, फिर नहीं तो या फिर हम लोग किससे पढ़ने वाले हैं, गूगल मीट से। क्लियर है? यस बोलते हो जी, क्लियर है बोलो, क्लियर? यस सर क्लियर है। ओके, अभी क्लियर हो गया। ठीक है, चलिए क्लियर है, क्लियर है सर, चलो ठीक है, वेरी गुड, क्लियर है, अच्छा हो गया क्लियर, अभी कम से कम दिख तो रहा है, क्लियर है। ओके ओके, चलिए क्लियर है। ठीक है, सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। बार बार गुड मॉर्निंग हो रहा है, ठीक है, बढ़िया है। चलिए अभी जानते हैं एक एक करके। आ, हम लोगों ने इससे पहले जो है लाइफ साइकिल से पहले इसके बारे में जाना है, एकाइनोडर्मेटा के बेसिक लक्षण, साथ ही हम लोग स्टार फिश के लक्षणों के बारे में भी जाना है। ठीक है, तो बताइए जो स्टार फिश है वह इसकी कितनी भुजा होती है, स्टार फिश की कितनी भुजा होती है इसको बताइए, फिर हम लोग इसका लाइफ साइकिल जानेंगे। स्टार फिश की कितनी भुजाएं होती है जी, किसको किसको पता है? ओके, पांच भुजाएं सबको पता है, चलो वेरी गुड। ऐसा कौन सा स्टार फिश है जिसकी चालीस भुजाएं हैं? ऐसी कौन सी स्टार फिश है जिसकी चालीस भुजाएं हैं? ऐसी कौन सी स्टार फिश है जिसकी चालीस भुजाएं हैं? उस स्टार फिश का नाम बताइए जिसकी चालीस भुजाएं हैं। Okay Neha Tigga, very good, very good Neha. Sun star fish, okay very good. Dev Deepika, Damini, Pragati, Praveen Nayak नाम से भी जुड़े हैं वो भी, ठीक है, ओके चलो ठीक है, वेरी गुड। स्टार फिश कहाँ रहते हैं? नदी, तालाब, समुद्र, sea, river, pond. Star fish कहाँ रहते हैं जी? स्टार फिश कहाँ रह, कहाँ रहते हैं? इनका घर कहाँ है स्टार फिश का? सी, ओके नेहा तिग्गा, संध्या, टीकावती, यशोदा देवी, सबको पता है। चलो ठीक है, सबको पता है। और इनका जो रिप्रोडक्शन है, प्रजनन है, यह सेक्सुअल होता है कि एसेक्सुअल? प्रजनन कैसे होता है जी? प्रजनन सेक्सुअल होता है कि एसेक्सुअल, जल्दी बताइए।
Sexual, okay, very good, male and female. चलिए, इसमें ये वोवीपेरस होते हैं कि विविपेरस होते हैं? बच्चे देते हैं कि अंडे देने वाले होते हैं? विविपेरस होते हैं कि ओवीपेरस होते हैं? ठीक है, वेरी गुड, सेक्सुअल बोल रहे हो सब लोग, ओवीपेरस। ओके, दामिनी, प्रीति, संध्या, यशोदा पूरा एक्टिव होके क्लास अटेंड कर रहे हैं। ठीक है, वेरी गुड, सबको पता है ओवीपेरस अंडे देते हैं ये। चलिए कहानी को स्टार्ट करते हैं, अब बहुत टाइम हो गया है वैसे भी। ठीक है, कहानी स्टार्ट करते हैं। एक चीज और आप लोग के जानकारी के लिए समझ लो, ठीक है बच्चे लोग ध्यानपूर्वक सुनिए कि स्टार फिश को समुद्री खीरा भी बोलते हैं, सी कुकुम्बर भी बोला जाता है। स्टार फिश को सी कुकुम्बर भी बोलते हैं, नोट कर लीजिए, स्टार फिश को सी कुकुम्बर भी बोला जाता है, मतलब समुद्री खीरा भी बोला जाता है। किसको? स्टार फिश को, क्योंकि स्टार फिश की बहुत सारी प्रजाति को ह्यूमन और जो है जो अदर मेमेलियन और, अ, मेमल हैं वो इनको खाना चारे के रूप में भी प्रयोग करते हैं, स्टार फिश को खाते भी हैं। ठीक है, तो इसको समुद्री खीरा के नाम से जाना जाता है। कच्चा भी खा लेते हैं, ठीक है, क्या खा लेते हैं? कच्चा भी खा लेते हैं, इसीलिए इसको समुद्री खीरा भी बोलते हैं, सी कुकुम्बर। किसका? Sea cucumber. Okay, लिख लिए कि नहीं सी कुकुम्बर? चलो ठीक है, आ, सी कुकुम्बर लिख लिए। अभी चलिए कहानी जानते हैं, इसके लाइफ साइकिल के बारे में जानते हैं। मैं फिर बोल रहा हूँ, जैसे मनुष्य, ओके लिख ली है जागृति सोर्स करके, तो ऐसे, अ, जैसे मनुष्य का भी लाइफ साइकिल चलता रहता है, बूढ़ा होते हैं बच्चे, फिर क्या होते हैं जवान होते हैं, फिर जो है फिर बूढ़े, फिर बच्चे, फिर जवान होते हैं, और लगातार, अ, चलता रहता है। ओके ओके ठीक है, बहुत सारे नए लोग भी जुड़े हुए हैं आज के क्लास में, सबका welcome है। ठीक है, सभी बच्चों और जो नए जुड़े हैं, नए बच्चे लोग, जो भी स्टूडेंट हैं, जो भी life cycle of star fish के, अ, सीजन में जुड़े हैं, सबका, अ, welcome है। अच्छे से हम लोग जानने वाले हैं। चलिए, दिख रहा होगा तो हम लोग जो है स्टार्ट करते हैं कहानी को। तो सबसे पहले जो एडल्ट मेल है, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है तो मेल और फीमेल अलग-अलग होंगे। तो देखो यह एडल्ट मेल है, मतलब कि जवान, यह बॉयस वाला पार्टिकल है, बॉयस वाला क्या है, स्टार फिश है। और ये एडल्ट फीमेल मतलब कि जवान महिला है, जवान महिला है जी।
ठीक है, कभी कभी ब्लर भी दिख रहा होगा, मेरे को पता है, क्या करें जी, हिल जाता है। ठीक है, मोबाइल को रखा हुआ है ऊपर में और टेबल के ऊपर में, तो ये कभी मूवमेंट होकर के हिल जाता है, हालांकि दिख रहा होगा मेरे ख्याल से। चलो, तो यह एडल्ट मेल है, मतलब कि जवान पुरुष है, और ये क्या है, एडल्ट फीमेल है, मतलब जवान महिला है। यह जो एडल्ट मेल है यह एक बार में लाखों स्पर्म को जो है सीक्रेट करते हैं वाटर में। एक बार में लाखों ये जो दिखाई दे रहे हैं ना, यह क्या है बच्चे लोग, यह स्पर्म है। जैसे स्पर्म है, कौन, एडल्ट मेल जो है स्पर्म रिलीज करते हैं, और एडल्ट जो महिला वाली स्टार फिश है, यह महिला है, महिला स्टार फिश है, एडल्ट फीमेल, यह एक समय में लगभग बारह लाख, साढ़े बारह लाख जैसे अंडे सीक्रेट करती है। एक घंटा में साढ़े बारह लाख अंडा देती है, और ये इसका तो कोई गिनती नहीं है मेल का, लाखों स्पर्म डोनेट करता है। तो ये दोनों आपस में चिपकते नहीं है, ठीक है, एडहेसिव नहीं होता है। इनका जो भी एग है और स्पर्म है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। बाहर में ये लोग मिलते हैं पानी में, कौन कौन मिलते हैं, स्पर्म और ओवा मिलते हैं बाहर में। तो जब स्पर्म जो है, सॉरी स्टार फिश जो पुरुष वाला स्टार फिश है, सितारा मछली, तारा मछली है, वह स्पर्म सिक्रेट करता है, और महिला वाली जो स्टार फिश है वह एक सिक्रेट करती है लगभग साढ़े बारह लाख। तब देखो इनका एग और स्पर्म का मिलन हो जाता है। स्पर्म जो है पास आकर के किससे मिल जाते हैं, एग से मिल जाते हैं। किससे मिल जाते हैं जी, एग से मिल जाते हैं। तब जो है क्या बन जाता है बच्चे लोग, देखो यह स्पर्म यहाँ आके मिल जाता है और इसका पूंछ जो है बाहर हट जाता है। इसका पूंछ क्या होगा, बाहर हट जाएगा, और इसका टीप वाला पार्ट ही इस एग के साथ, इस ओवम के साथ जुड़ जाते हैं, एग के साथ ओवम के साथ जुड़ जाते हैं और उनको फर्टिलाइज कर देते हैं, निषेचित कर देते हैं। तब क्या बन जाता है, जब एग और स्पर्म मिल जाते हैं तो क्या बनता है, अगला बोलिए, एग और स्पर्म मिल जाते हैं तो क्या बनता है बच्चे लोग, सब जानते हो, होशियार बच्चे हो सब लोग। Zygote, okay Tikavati, very good, okay Damini. तो देखो ये जायगोट बन गया जी। ये देखो अगला कहानी देखो बच्चे लोग, ओके सबको पता है, सभी लोग जागरूक बच्चे हो, होशियार बच्चे, अच्छा ठीक है, वेरी गुड, ऐसे ही पढ़ो आप लोग। तो देखो यह जैगोट बन गया, और जैगोट जब बना, कहानी इस तरह सुनिए, इसका डायग्राम मत बनाइए, सुनाई दे रहा है, मैं डायग्राम फोटो खींच के भेज दूंगा, बच्चे लोग ध्यान से कहानी सुनो। सिर्फ आपके क्लास में आप लोग कहानी सुनिए, अलग से डायग्राम मत बनाइए, मैं डायग्राम को फोटो क्लिक करके भेज दूंगा, समझ में आ रहा है, फिर बनाना बाद में। अभी यदि ज्यादा हड़बड़ी हो रहा है तो डायग्राम मत बनाइए, केवल और केवल डायग्राम पे फोकस कीजिए, मैं इसका फोटो खींच करके जो है आप लोग को भेज दूंगा।
इसको फोटो खींच के आप लोगों को भेज दिया जाएगा। ओके, ठीक है जी, आप लोग सिर्फ कहानी सुनिए आज, आज कहानी सुनिए सिर्फ। ओके, मैं प्राइवेट ग्रुप में भी भेज दूंगा, यदि आप लोग पढ़ने की इच्छा है तो प्राइवेट ग्रुप में भी भेज दिया जाएगा। ठीक है, जैगोट बन गया और जैगोट के चारों ओर देखो, जैगोट के चारों ओर एक मेम्ब्रेन का डेवलपमेंट हो जाता है। जैगोट के चारों ओर एक मेम्ब्रेन का डेवलपमेंट हो जाता है जिसको बोला जाता है फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन, निषेचित झिल्ली। जब जैगोट बनता है तो इसके चारों ओर एक मेम्ब्रेन का विकास हो जाता है जिसको बोला जाता है फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन बोला जाता है जी। इतना कहानी समझ में आ गया। अब देखो अगला जो है इसमें सेल डिवीजन होगा। अगला क्या होगा जी, इसमें माइटोसिस डिवीजन होता है। माइटोसिस लिख दे रहा हूं यहाँ, माइटोसिस डिवीजन होगा कई बार, कई बार माइटोसिस डिवीजन होगा। कितना, मल्टीपल टाइम, मल्टीपल मतलब कई बार, मल्टीपल टाइम होता है, कई बार माइटोसिस डिवीजन होगा जिसके कारण क्या हो जाएगा जी, यह मोरुला स्टेज में चेंज हो जाता है। जैगोट कौन से स्टेज में चेंज हो जाएगा, अब मोरुला स्टेज में चेंज हो जाता है बच्चे लोग। ठीक है, कौन से स्टेज में, मोरुला स्टेज में, मोरुला स्टेज में चेंज हो जाता है। और मोरुला के बाद आप लोग जानते हैं ब्लास्टुला स्टेज में चेंज हो जाते हैं। देखो ब्लास्टुला स्टेज में धीरे धीरे स्पाइन का डेवलपमेंट होने लगता है। ब्लास्टुला स्टेज में धीरे धीरे स्पाइन का डेवलपमेंट होने लगता है और एक कैविटी बन जाता है बीच में, बीच में एक खांच बन जाता है जिसको बोला जाता है ब्लास्टोसील कैविटी। उसके बाद लगातार सेल डिवीजन हुआ मोरुला के बाद, तो एक कैविटी बन जाता है ब्लास्टुला स्टेज में, ब्लास्टुला इंसेक्शन में, तो यहाँ पर एक कैविटी बन जाता है जिसको ब्लास्टोसील कैविटी कहा जाता है। कौन से स्टेज में बनता है यह, ब्लास्टुला स्टेज में बनता है जी। चलिए इतना आप लोग जानते ही हैं, ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं। जब एग का थ्री जर्म लेयर का विकास हो रहा था उस दौरान हम लोग देख चुके हैं। चलिए अगला कहानी ध्यानपूर्वक सुनिए। अब ब्लास्टुला के बाद फिर से इसमें सेल डिवीजन होगा, लगातार सेल डिवीजन होते रहता है। उसके बाद क्या होगा, यह ब्लास्टुला जो है ईयरली गैस्टुला में चेंज हो जाएगा, एक स्टेज आगे चला जाएगा जी। जैसे हम लोग एम्ब्रायो बच्चे रहते हैं ना अंदर में, तो एम्ब्रायो बनते हैं कि नहीं, वैसे ही इन लोग ब्लास्टुला से क्या बदल जाते हैं, ईयरली गैस्टुला में। ह्यूमन में भी गैस्टुला स्टेज आता है, तो ये भी गैस्टुला स्टेज में चेंज हो जाते हैं। ठीक है जी। तो गेस्टुला, गैस्टुला स्टेज, स्टेज में हम लोग को ये ब्लास्टोसिल तो दिखाई देगा ही, ब्लास्टोसिल कैविटी दिखाई देगा ही। और एक हम लोगों को क्या दिखाई देता है? आर्कियन टिरॉन, आर्कियन टेरॉन यहाँ पर पोर दिखाई देता है, आर्किन टेरॉन, आर्कियन टेरॉन पोर दिखाई देता है ईयरली गैस्टुला में। और साथ ही इसके टीप में एक पोर दिखाई देता है जिसको ब्लास्टोपोर बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं जी? ब्लास्टोपोर। ये ईयरली गैस्टुला में ऐसा कहानी होता है, ईयरली गैस्टुला में ऐसा कहानी होता है, ठीक है जी। चलिए इसके बाद ईयरली गैस्टुला के बाद इसमें सिलोमिक पाउच का डेवलपमेंट हो जाता है। सिलोम, सिलोम का पाउच डेवलपमेंट हो जाता है। और जो आर्कियंटेरॉन होता है, सिलोमिक पाउच मतलब एंडोडर्म, मेसोडर्म और एक्टोडर्म का अब जो है विकास होने लगता है इसमें। यहाँ किसका डेवलपमेंट होने लगेगा जी? एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म, जिसको सिलोमिक पाउच बोल रहे हैं। सिलोम कैविटी, एक कैविटी बन जाता है, पाउच नुमा संरचना, ठीक है। एंडोडर्म बन जाएगा, मेसोडर्म और एक्टोडर्म बन जाएगा। कब? लेटर गेस्टुला स्टेज में। और आर्कियंटेरॉन तो दिखता ही रहता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखो यह जो लेटर गैस्टुला स्टेज है, यह फाइनली जो है यह एक लार्वा अवस्था में बदल जाता है, जिस लार्वे का नाम है ईयरली बाइपिनेरिया लार्वा। अब शुरू में लार्वा स्टेज में चेंज हो गया, इसमें हाथ इसका एक लार्वा कंडीशन में चेंज हो जाता है, जिसको बोला जाता है ईयर ईयरली बाइपिनेरिया लार्वा, जिसमें सिलिएट बैंड जो है दिखाई देने लगते हैं। सिलिया किनारे किनारे की ओर जो स्पाइन बनाते हैं वह डेवलपमेंट होने लगते हैं। एनस का एनस दिखाई देता है और जो है जो डाइजेस्टिव गट है, ठीक है, डाइजेस्टिव गट मतलब क्या जी, जो डाइजेशन का नाली है, ठीक है, ट्यूब है, वह दिखाई देने लगता है शुरू में। और माउथ जो है दिखाई देने लगते हैं, माउथ, एनस और गट दिखाई देने लगते हैं। कौन से स्टेज में? ईयरली बाइपिनेरिया लार्वा में। तो आप लोगों को क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्टार फिश में सबसे पहले कौन सा लार्वा बनता है, तो बाइपिनेरिया लार्वा। चलिए मैं पूछ रहा हूं कि स्टार फिश में सबसे पहले लार्वा कौन सा बनता है? बाइपिनिए बाइपिनेरिया लार्वा। चलिए कमेंट करिए कि स्टार फिश में सबसे पहले कौन सा लार्वा बनता है। दो लार्वा बनते हैं ना, सबसे पहले कौन सा लार्वा बनता है जल्दी बोलिए, जिसको समझ में आ गया है। स्टार फिश में कौन सा लार्वा बनता है सबसे पहले?
Okay Tikavati bipinnaria larva, okay very good. Tikavati comment की है बस, और बाकी लोग सुन रहे हो कि नहीं जी? बाइपिनेरिया लार्वा बनता है। ओके, बाइपिनेरिया लार्वा है ईयरली और लेट, ठीक है। ओके ओके, सब लोग बोल रहे हैं संध्या, जागृति, बिमलेश्वरी, सत्यवती, प्रीति, यशोदा देवी, दीपिका, दामिनी, चलो ठीक है, वेरी गुड सबको। अब यह लेट किसमें बदल जाता है? Early bipinnaria larva, later bipinnaria larva, मतलब बड़े बाइपिनेरिया लार्वा में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिससे के कारण प्री ओरल सिलिएटेड बैंड दिखाई देने लगते हैं और जो है आर्म्स का डेवलपमेंट होने लगते हैं। प्री सिलिएटेड बैंड दिखाई देने लगते हैं और पोस्ट सिलिएटेड बैंड, मतलब इसमें अब जो है आर्म बनाने के लिए सिलिएटेड बैंड दिखाई देने लगते हैं। इसमें माउथ दिखाई देता है, सेंटर रीजन में माउथ और गट और एनस दिखाई देने लगते हैं। बस अंतर क्या है इसमें, प्री ओरल सिलिएटेड बैंड और post oral ciliated band. Pre मतलब पहले, पोस्ट मतलब थोड़े से दूर में, ठीक है, माउथ के दूर में और माउथ के पास में सिलिएटेड बैंड जो आर्म का डेवलपमेंट करने में हेल्प करते हैं। अब देखो इसके बाद अगला जो है लार्वा का डेवलपमेंट और होगा और जो है एडहेसिव डिस्क बनने लगेंगे। देखो अब जो है यह किसी पत्थर से चिपकने के लिए एडहेसिव डिस्क बनाने लगेंगे, मतलब ऐसे संरचना जैसे हमारा पैर है ना, वैसे ही इसमें एडहेसिव डिस्क बनने लगते हैं ताकि वह किसी आ, सतह से चिपक सकें। ये कौन सा लार्वा स्टेज आ जाता है इसके बाद? बाइपिनेरिया लार्वा के बाद ब्रैंकियोलेरियन लार्वा, ब्रैंकियोलेरिया लार्वा बनने लगता है, ब्रांकियोलेरिया लार्वा में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब जो है बाइपिनेरिया लार्वा से किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? ब्रैंकियो, ब्रैंकियोलेरिया लार्वा में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसमें एडहेसिव डिस्क मतलब कि आ, क्या बोलेंगे इसको हिंदी में, किसी में चिपकने के लिए सतह, सत, चिपकने के लिए एक अंग का विकास निर्माण होने लगता है, ठीक है, एडहेसिव ऑर्गन। और जो है देखो यहाँ पर स्टार फिश जो है उस समय रूडिमेंट्री कंडीशन में दिखाई देने लगते हैं। देखो अब यह स्टार फिश यहाँ दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को, देखो स्टार फिश छोटा सा दिखाई देने लगते हैं, बाकी इधर और अंग का जो है एडहेसिव ऑर्गन वगैरह का डेवलपमेंट हो जाता है। और यहाँ रूडिमेंट ऑफ स्टार फिश, ये देखो स्टार फिश का अभी डेवलपमेंट यहाँ दिखाई दे रहा होगा।
क्या दिखाई दे रहा है जी? स्टार फिश यहाँ दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को, दिखाई दे रहा है ना? अब ब्रैंकियो, ब्रैंकियोलेरिया लार्वा सेकेंड लार्वा स्टेज है। ब्रैंकियोलेरियो लार्वा कौन सा स्टेज है? सेकेंड लार्वल स्टेज है। अब क्या होगा कि ब्रैंकिलियो लार्वा जो है अटैच हो जाएगा किसी एडेसिव ऑर्गन से और रूडिमेंट्री स्टारफिश ब्रेकिंग, <coughs> ठीक है, और यहाँ से क्या हो जाएगा, अब ब्रेक हो जाएगा। ये जो एडहेसिव ऑर्गन है ये टूट के अलग हो जाएँगे और जो स्टारफिश, जो अवशेषी स्टारफिश था यह डेवलपमेंट करने लगता है। और, अ, rudimentary starfish breaking off, मतलब यहाँ से कट हो जाता है बीच से, ये सतह अलग हो जाता है और स्टारफिश जो है अच्छे से डेवलपमेंट करने लगता है। अब क्या होगा अगला, मेटामॉर्फोसिस, मतलब क्या जी, बॉडी में परिवर्तन। बॉडी की शारीरिक संरचना में लगातार परिवर्तन होता है और यह यंग स्टारफिश जो है अब इसमें आर्म्स डेवलपमेंट हो जाते हैं, पाँच आर्म्स डेवलपमेंट हो जाते हैं जिनको पेंटामेरस आर्म कहा जाता है, पंचततई भुजा कहा जाता है, पंचभुजई बोलते हैं या पंचततई भुजा कहा जाता है। ये डेवलपमेंट हो जाता है यंग स्टारफिश में। अब यह यंग स्टारफिश क्या रहता है, या तो मेल रहता है या फीमेल रहता है, यह इसके जेनेटिक मटेरियल पर डिपेंड करता है। फिर ये यंग हो जाते हैं, फिर से इसी तरह से क्या स्पर्म देते हैं, कौन, मेल, एडल्ट मेल होगा तो एडल्ट फीमेल होगी तो फिर क्या देंगे, एग देंगे। तो इतना कहानी समझ में आया तो यस करिए, इतना कहानी समझ में आ गया तो यस करो जी। ओके, टीकावती को समझ में आ गया, भगवती को, दामिनी को, जागृति, या फिर और एक बार। ओके, दुर्गा देवी को भी समझ में आ गया। ओके, प्राइवेट स्टूडेंट कोई नहीं है क्या आज के क्लास में? कोई नए प्राइवेट स्टूडेंट हैं क्या? देखो आप लोग एग्जाम का अच्छे से तैयारी करिए। आप लोग जान रहे हैं कि पढ़ाई किस माध्यम से हो रहा है। सब जगह पढ़ाई जो है प्राइवेट माध्यम, आ, मतलब ऑफलाइन माध्यम से हो रहा है, प्राइवेट नहीं ऑफलाइन माध्यम से हो रहा है। आप लोगों की बैठक व्यवस्था थोड़ा नहीं हो पाई है, इसीलिए थोड़ा सा ऑनलाइन हो रहा है कुछ दिन, नहीं तो क्लासेस जो है ऑफलाइन है। तो आप लोग अच्छे से तैयारी करो बच्चे लोग, अभी से पूरा तैयारी में लग जाइए एग्जाम के लिए, ताकि आप लोग को बेटर परफॉर्मेंस मिल सके। ठीक है, चलिए एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूँ।
ठीक है, एक बार मैं फिर रिपीट कर दे रहा हूँ, रोशनी भी बैग भी बोल रही है। चलो, सबसे पहले तो यह यंग एडल्ट मेल पुरुष तारा मछली और महिला तारा मछली बन गए। अब पुरुष से क्या निकलता है? स्पर्म निकलता है, शुक्राणु, एडल्ट मेल से पुरुष तारा मछली से। और महिला तारा मछली से क्या बनेगा? एग बनेगा, डिस्चार्ज। जब ओवुलेशन की और स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस होगा तो मेल से जो पुरुष तारा मछली है उससे स्पर्म डोनेट होता है, फीमेल से एग डोनेट होता है। अब ये दोनों पानी में मिल जाते हैं, तब स्पर्म का जो पूंछ वाला भाग है वह अलग हो जाता है और यह ओवम से या एग से मिल जाता है। तब क्या बनता है? जायगोट बनता है। जायगोट में एक मेम्ब्रेन का डेवलपमेंट हो जाता है जिसको फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन कहते हैं। फिर जायगोट में लगातार माइटोसिस सेल डिवीजन होता है जिसके कारण मोरुला बनता है, ए सोलह सेल स्टेज। फिर ब्लास्टोसिन प्रोसेस होता है जिसके कारण जो है सेल में एक केविटी बन जाता है यहाँ पर, और चारों ओर सेल होते हैं जिसको ब्लास्टो ब्लास्टुला स्टेज कहते हैं। ठीक है, जिसमें ब्लास्टोसिल केविटी बन जाता है, एक खांच बन जाता है, उसको ब्लास्टोसिल केविटी कहा जाता है। अब अगला कहानी देखो, ब्लास्टोसिल से फिर सेल डिवीजन होते हैं और ईयरली गैस्टुला बन जाता है, जिसमें क्या दिखाई देते हैं? ब्लास्टोपोर दिखाई देता है और आर्कियोन्टेरॉन दिखाई देता है। ठीक है, आर्कियोन्टेरॉन ये खांच दिखाई देते हैं। फिर लेट गैस्टुला में चेंज हो जाता है जिससे आर्कियोन्टेरॉन दिखाई देते हैं और coelomic pouch, endoderm, ectoderm, mesoderm का विकास हो जाता है। फिर जो है अगला जब लार्वा में बदलता है तो ईयरली बाइपिनेरिया लार्वा में चेंज हो जाता है, जिसमें सिलिया दिखने को मिलता है, गट देखने को मिलता है, माउथ देखने को मिलता है, एनस देखने को मिलता है। अब ईयरली बाइपिनेरिया लार्वा जो है लेटर बाइपिनेरिया लार्वा में बदल जाता है, जिसमें प्री ओरल सिलिएटेड बैंड दिखाई देते हैं, पोस्ट ओरल सिलिएटेड बैंड दिखाई देते हैं। मतलब पोस्ट मतलब थोड़ा सा दूर की ओर आगे, प्री मतलब पहले, सिलिएटेड बैंड, सिलिया, सिलिएटेड मतलब सिलिया के समान बैंड दिखाई देते हैं, माउथ दिखाई देता है, गट और एनस जो कि माउथ सेंटर में रहता है। अब यह बाइपिनेरिया लार्वा एक दूसरे लार्वा में बदल जाता है जिसको बोलते हैं ब्रांकियोलेरियन लार्वा। ब्रांकियोलेरियन लार्वा में एडहेसिव ऑर्गन, एडहेसिव डिस्क का विकास हो जाता है जो किसी चट्टान में या किसी सतह में चिपकने में मदद करता है। इस समय हम लोगों को जो बाइपेलेरियन ब्रैंकियोलेरियन लार्वा है उसमें स्टार फिश का अवशेषी भाग, स्टार फिश जैसा छोटा सा संरचना दिखने को मिलता है। इसके बाद यह और डेवलपमेंट करेगा और एडहेसिव पार्ट जो है किसी दूसरे सतह में चिपक करके यहाँ से टूट करके अलग हो जाएंगे और जो स्टार फिश है यह डेवलपमेंट करने लगेगा और जब मेटामॉर्फोसिस हो जाएगा, इसमें लगातार ग्रोथ, वृद्धि, विकास होगा। बच्चे से जब लगातार विकास होगा तो उसका हाथ पांव सब कुछ क्या हो जाता है, वृद्धि हो जाता है एम्ब्रायो से। वैसे ही जब मेटामॉर्फोसिस होगा स्टार फिश में तो इसकी पांच आर्म्स जो है अच्छे से डेवलपमेंट हो जाएंगे और माउथ जो है बीच में आ जाएगा। और यह यंग स्टार फिश या तो मेल बनेगा या फीमेल। यह कैसे निर्भर होगा मेल बनेगा या फीमेल, तो उसके जेनेटिक मटेरियल पर डिपेंड करता है, उसके, अ, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पर डिपेंड करता है कि वह मेल है या फीमेल है। तो ये कहानी है, इसको मैं भेज दूंगा, आप लोग जो है इसको डायग्राम बना लेना कॉपी में और एक एक दो दो लाइन हर स्टेज के बारे में लिख लेना। फर्स्ट स्टेज में लिख लेना कि, अ, मेल जो है स्पर्म डोनेट करता है, फिर फीमेल जो है, अ, एग, और यह जो है लगभग फीमेल जो है बारह दशमलव पाँच लाख, साढ़े बारह लाख तक एग डोनेट करते हैं और, अ, अ, मेल जो है ये भी लाखों की तादाद में जो है स्पर्म डोनेट करते हैं। इनमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, यह स्पर्म और एग जो है बाहर में मिलते हैं पानी में, जबकि ह्यूमन में कहाँ मिलते हैं बोलिए, ह्यूमन में कहाँ मिलते हैं जी, ह्यूमन में कहाँ मिलते हैं स्पर्म? देखो ये पानी में बाहर मिलते हैं, इसलिए इनको एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहते हैं, जबकि ह्यूमन में कहाँ मिलते हैं जी,
मुंडी को अच्छे से रगड़ो। मुंडी को अच्छा रगड़ो, कान सब में झाग होगा।
ह्यूमन में स्पर्म और ओवा, ओवम कहाँ मिलते हैं बोलिए, किसको पता है? ह्यूमन में नहीं, जर्मिनल सेल में। जर्मिनल सेल में कहाँ मिलते हैं जी? बिल्कुल नहीं, जर्मिनल सेल में कैसे मिलेंगे, कहाँ मिलते हैं? ये तो पानी में मिलते हैं बाहर में, इसलिए एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं, जबकि ह्यूमन में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, आंतरिक निषेचन होता है। बोलो बच्चे लोग, किसी को याद नहीं है जी, बताया था आप लोगों को कहां पर मिलते हैं एग और स्पर्म, किसको पता है? जर्मिनल सेल बोल रही है यशोदा, पढ़ो ठीक से, गलत आंसर आ रहा है, ठीक है। Ampulla isthmus region, okay Damini अच्छे से पढ़ रही है, दामिनी को पूरा पता है, चलो very good Damini. Ampulla isthmus region में मिलता है जी फेलोपियन ट्यूब के, ओके फेलोपियन ट्यूब के एम्पुला इस्थमस रीजन में। दामिनी वेरी गुड, दामिनी अच्छे से क्लास अटेंड कर रही है, पढ़ भी रही है। बाकी लोग पढ़ो बच्चे लोग, नहीं तो फिर ऑफलाइन एग्जाम होगा, मुश्किल हो जाएगा आप लोगों को। अभी भी टाइम है, समय है, पढ़ सकते हैं अच्छे से। ओके welcome, ठीक है, इसी तरह मेहनत करते जाइए दामिनी।
फेलोपियन ट्यूब तो है, लेकिन फेलोपियन ट्यूब के एम्पुला और इस्थमस रीजन के बीच में मिलते हैं, इसीलिए एम्पुला इस्थमस रीजन बोला जाता है। टेस्टिस में कहाँ मिलेंगे जी? यशोदा बोल रही है टेस्टिस में। टेस्टिस से तो स्पर्म बनता है ना यशोदा, टेस्टिस से स्पर्म बनता है, और जो है ओवरी से क्या बनता है? ओवम बनते हैं। पढ़ो बच्चे लोग आप लोग, ठीक है, अभी एग्जाम होगा, सभी सब्जेक्ट का स्टडी करिए एकदम अच्छे से, तगड़े ढंग से, तभी जाके आप लोग का अच्छा मार्क्स आएगा। अभी मेहनत किए रहेंगे तो आप लोगों को बहुत रिजल्ट देख के बहुत मजा आएगा, मेहनत से जब रिजल्ट बनेगा तो, ठीक है। जितना मेहनत करना है अपने समय और एनर्जी को, अपने टारगेट को, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में लगा दीजिए। वैसे भी समय बीतना ही है, तो क्यों ना इसको अच्छे चीजों में लगाया जाए समय को। समय रुकने वाला नहीं है। आप लोग चाहें अभी जो दो तीन चार पाँच साल का एज होगा, आप लोग का ईयर होगा या मेरा भी सबका, इसको यदि हम लोग सदुपयोग करते हैं तो हम लोग अच्छे पोजीशन में पहुंच जाएंगे। हम लोग जो चाहते हैं उस पोजीशन में पहुंच सकते हैं यदि इस समय का सदुपयोग किया जाए तो। इस एज का यंग स्टेज में ही ज़्यादा एनर्जी और समय को ज़्यादा यूटिलाइज करने की, उपयोग करने की क्षमता होती है। तो इस पूरे एनर्जी को और समय को अपने लक्ष्य की प्राप्ति में लगा दीजिए। सभी सब्जेक्ट का स्टडी कीजिए जो आप बनना चाहते हैं और उस चीज़ में अपना समय ज़्यादा समय दीजिए। फालतू का इधर उधर में समय व्यस्त करने से कोई फायदा नहीं है, बात बाद में जो है आप लोग को कुछ हाथ नहीं लगने वाला, ऐसे में दिक्कत हो जाएगा। अभी क्षणिक सुख को देखेंगे, क्षणिक मजे को देखेंगे और ज़्यादा समय अपना इधर उधर बेकार चीज़ों में लगाएंगे तो घाटा होगा। समय कब बीत जाएगा पता ही नहीं चलता है। जैसे आप लोग अभी बचपन से अब यंग स्टेज में आ गए हैं, अब बचपन से यंग स्टेज में आ गए हैं, आपको पता चला आपका बचपन कैसे गुजर गया? बिल्कुल पता नहीं चला। अभी आप लोग बड़े हो चुके हैं लेकिन आपको पता नहीं चल रहा होगा। तो ऐसे ही बड़े से कब बूढ़े हो जाएंगे, कब और ज्यादा बड़े हो जाएंगे पता नहीं चलेगा। यदि हम लोग इस समय का, इस एनर्जी का अच्छे से उपयोग करेंगे तो निश्चित तौर पे आपको अच्छा फीडबैक देखने को मिलेगा। चलिए, तो मैं इसको भेज दे रहा हूँ ग्रुप में। आज के लिए इतना ही करते हैं ताकि आप लोग अच्छे से नोट बना सकें इसका। कुछ क्वेश्चन पूछना है तो आप लोग बिल्कुल पूछ सकते हैं, कुछ क्वेश्चन पूछना हो तो पूछिए, नहीं तो आज के लिए इतना ही। ओके, welcome सबको। कुछ क्वेश्चन पूछना है तो पूछिए। ओके जी, सभी बच्चों को welcome. नहीं पूछना है ठीक है, पढ़िए। जब पढ़ेंगे तो ही डाउट उत्पन्न होगा, तभी क्वेश्चन बनेगा माइंड में। सभी लोग पढ़ रहे हैं अपने अपने जगह में, ठीक है। आप लोग भ्रम में मत रहिए, आप लोग भी तैयारी करिए प्रत्येक स्टूडेंट। चलिए ठीक है,
नहीं साबुन को अंदर में छोड़ दिया होगा सब।
आप धोए कंबल। कपड़ा सब तो तुम लोग का पूरा गिर के हवा से। हाँ।
क्या क्या तीन टॉपिक है जी? संध्या बोल रही है नहीं बन रहा है तीन टॉपिक। आज फिर मैसेज करिए संध्या, कौन कौन सा तीन टॉपिक नहीं बन रहा है? इनवर्टिब्रेट का कौन कौन सा तीन टॉपिक नहीं बन रहा है? फिर मैसेज करिए संध्या।
इतना।
सुनाई दे रहा है? व्हाट्सएप में मैसेज कर देना। ओके चलो ठीक है, कौन कौन सा नहीं बन रहा है? ओके ठीक है, आप लोग लेफ्ट हो सकते हैं।